मंच पे मौझूद सभी मुख्यमंत्री गन और देश की 26 पार्टियों के सभी सीनियर नेता गन आज हम सब लोग 26 पार्टियां बैंगलोर में यहाँ पे एकत्रित हुए यह दूसरी मीटिंग थी पट्ना में 16 पार्टियां एकठी हुई थी तो यह अच्छी बात है कि कुन्बा बढ़ रहा है आज से 9 साल पहले इस देश के लोगों ने नरेंदर मोदी जी को भारी बहुमत दे के जिताया था इन 9 साल के अंदर उनके पास मौका था वो देश के लिए बहुत कुछ कर सकते थे लेकिन इन 9 सालों में उन्होंने एक भी सेक्टर ऐसा नहीं है जिसमें हम कह सकें कि तरक्की हुई है हर सेक्टर को बरबाद करने में उन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी सबसे बैस तो है आप सेकंड क्लास की रेलवे की टिकेट लेके किसी भी ट्रेन में चड़ जाईए आपको पता चल जाएगा कि आज से 4-5 साल पहले रेलवे ठीक ठाक चला करती थी आज पूरी बरबाद कर दिया इन लोगोंने रेलवे इन्होंने एकनौमी बरबाद कर दी इन्होंने रेलवे बरबाद कर दी सारे एरपोर्ट बेच दिये इन्होंने जहाज बेच दिये आसमान बेच दिया धर्ती बेच दी पाताल बेच दिया अपने लोगों को बेच दिया, कोई कसर ने छोड़ी, आज देश में हर आदमी दुखी है, युवा दुखी है, किसान दुखी है, मजदूर दुखी है, व्यपारी दुखी है, इंडस्ट्रिलिस दुखी है, ग्रहनी दुखी है, ऐसा कौन सा विक्ति है जो दुखी नहीं है, तो आज ये 26 पार्टियां हम सब लोग अपने लिए एक अत्रित नहीं हुए हम देश को एक तरफ बचाना है जिस तरह से पूरे देश के अंदर नफरत फैलाई जा रही है उससे बचाना है और दूसरी तरफ एक नए भारत का सपना लेके हम सब लोग इकठे हुए हैं जिसमे पे ऐसा भारत होगा जहां सब सुक्षान्ती होगी प्यार महबबत होगी और देश तरक्की करेगा ना कि देश के संसाधन जो है कुछ लोगों के लिए चंद लोगों के लिए लुटाए जाएंगे आज बहुत अच्छा डिस्कुशन हुआ मंच पे मौजूद सभी मुख्यमंत्रिगन और देश की 26 पार्टियों के सभी सीनियर नेतगन आज हम सब लोग 26 पार्टियां बैंगलोर में यहां पे एकत्रित हुए यह दूसरी मीटिंग थी पट्ना में 16 पार्टियां एकठी हुई थी तो यह अच्छी बात है कि कुन्बा बढ़ रहा है आज से 9 साल पहले इस देश के लोगों ने नरेंदर मोदी जी को भारी बहुमत दे के जिताया था इन 9 साल के अंदर उनके पास मौका था वो देश के लिए बहुत कुछ कर सकते थे लेकिन इन 9 सालों में उन्होंने एक भी सेक्टर ऐसा नहीं है जिसमें हम कह सकें कि तरक्की हुई है हर सेक्टर को बरबाद करने में उन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी सबसे बेस तो है आप सेकिंड क्लास की रेलवे की टिकेट लेके किसी भी ट्रेन में चड़ जाईए आपको पता चल जाएगा कि आज से 4-5 साल पहले रेलवे ठीक ठाक चला करती थी आज पूरी बरबाद कर दिया इन लोगोंने रेलवे इन्होंने एकनौमी बरबाद कर दी इन्होंने रेलवे बरबाद कर दी सारे एरपोर्ट बेच दिये इन्होंने जहाज बेच दिये आसमान बेच दिया धर्ती बेच दी पाताल बेच दिया सब कुछ इन्होंने अपने दुखी है, व्यपारी दुखी है, इंडस्ट्रिलिस्ट दुखी है, ग्रहनी दुखी है, ऐसा कौन सा व्यक्ति है जो दुखी नहीं है, तो आज ये 26 पार्टियां हम सब लोग अपने लिए एक अत्रित नहीं हुए हम देश को एक तरफ बचाना है जिस तरह से पूरे देश के अंदर नफरत फैलाई जा रही है, उससे बचाना है और दूसरी दरफ एक नए भारत का सपना लेके हम सब लोग की कठे हुए हैं जिसमें हर युवा को रोजगार मिलना चाहिए हर गरीब बच्चे को अच्छी शिक्षा मिलनी चाहिए हर बिमार आदमी को अच्छा इलाज मिलना चाहिए यह सपना लेके हम सब लोग की कठे हुए हैं जहां पे ऐसा भारत होगा जहां सब सुक शान्ती होगी प्यार महबबत होगी और देश तरक्की करेगा ना कि देश के संसाधन जो है कुछ लोगों के लिए चंद लोगों के लिए लुटाए जाएंगे आज बहुत अच्छा डिसकेशन हुआ